जी बिल्कुल, चूँकि 2006 का एक मामला था जो कि कांड संख्या बयालीस दो हज़ार छः था, जो कि सीओ के द्वारा, तत्कालीन सीओ आलोक जी के द्वारा हमारे ऊपर केस किए गए थे, जिसमें कि हमें सज़ा दी गई थी तेईस दिसंबर तेईस सितंबर 2018 को, और उसमें हमारी विधायकी चली गई थी। उसको लेकर हमने अपील फिर से किया था हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में हमारी सज़ा को घटाते हुए दो साल से एक साल कर दिया गया। तो उस निमित्त न्यायालय का सम्मान कर कर रहा हूँ और मैं जेल जा रहा हूँ। और साथ साथ और एक मामला था जो कि हमारे विधानसभा घेराव का मामला था, जो कि हमने तीन अगस्त 2022 को किया था, और कांड संख्या जो कि थी ध्रुवा थाने में दो सौ आठ ओब्लिक दो दो सौ दो हज़ार बाईस। तो उसको लेकर हमने बेल के बेल को लेकर अपील की हुई थी सिविल कोर्ट में। वहाँ से जब हमें बेल नहीं मिला तो फिर हमने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, फिर वहाँ से भी हमें नहीं मिला, तो उस केस को लेकर भी हमें समर्पण करना है, तो इस निमित्त मैं समर्पण कर रहा हूँ।
तो आप किस केस में सरेंडर कर रहे हैं? धुरवा थाना में दर्ज है वो या दोनों केस में एक साथ सरेंडर कर रहे हैं?
जी बिल्कुल, दोनों केस है सर। जी बिल्कुल जी।
तो आप जेल जा रहे हैं, इससे पहले भी जेल जा चुके हैं, क्या कहिएगा इस तरह?
ये सर खतियानी हित को लेकर सर, झारखंड के हित को लेकर, झारखंडी के हित को लेकर सर पहले भी हमें जेल भेजा जा चुका है। तत्कालीन सरकार अर्जुन मुंडा जी की थी, उस वक्त हम पर मर्डर केसेस लादे गए। जिस बच्चे का जिस बच्चे को हमने बचाने का प्रयास किया उसका ही मर्डर केस हम पर लादा गया था। उस वक्त हमें एक साल जेल भेजा गया था सर, और आज फिर से हमें जेल जाना पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं ये सरकार जो है, जो भी सत्ता में बैठती है तो मगरूर हो जाती है, अपने कर्तव्यों का निर्वहन नहीं करती है, और आंदोलन जो करते हैं लोग उसे कुचलने का प्रयास करते हैं। तो इसलिए फिर से आज सर खतियानी हित में हमें जेल जाना पड़ रहा है। हम जाएंगे और ऐसे अपनी खतियानी के लिए, झारखंडी के लिए, खतियानी के साथ साथ हमारी झारखंड और इस आ, माटी के लिए हमें एक नहीं दो नहीं कितनी बार भी अगर जेल जाना पड़े तो सर हम जाएंगे।
तो आप ये जो विधानसभा जो घेराव था, किस लिए विधानसभा आपने घेराव?
सिर्फ और सिर्फ सर एक डिमांड थी हमारी, खतियान के आधार पर स्थान नीति बने, खतियान के आधार पर नियोजन नीति बने, ताकि हमारे यहाँ के युवा युवती, हमारे यहाँ के छात्र छात्राओं को उनके हाथों को रोजगार मिल सके और उनको पहचान मिल सके। सर अब तक हम इन तेईस वर्षों में हमारे यहाँ के लोगों को झारखंडी कहलाने का बोध नहीं हो सका है। यहाँ जो रह रहे हैं दस साल से पंद्रह साल से, वो लोग भी झारखंडी कहते हैं और कहीं ना कहीं सरकार भी उनके पैरेलल हमें खड़ा करती है, तो ये तकलीफ देह है सर। तो इसी निमित्त हमारा सर आंदोलन था, घेराव था।
तो क्या जो मौजूदा सरकार है वो झारखंडी हितों को लेकर संवेदनशील नहीं है?
बिल्कुल ही संवेदनहीन सरकार है सर, और लोगों को सिर्फ गुमराह करने का काम कर रही है। और खतियानी की अगर चिंता होती तो इन तीन वर्षों में, इनसे पहले भी हेमंत जी को डेढ़ साल का मौका मिला है, तो हम तो कहें साढ़े चार साल जो इनके बीत चुके हैं, इन साढ़े चार साल में अगर ये खतियानी हित की बात करते, झारखंडी हित की बात करते, झारखंडियों की अगर तनिक भी चिंता करते तो खतियान के आधार पर स्थान नीति बना देते, खतियान के आधार पर नियोजन नीति बना देते। और तब अब हम बता दें सर, अब तक हमारे तकरीबन आठ लाख दस लाख लोग रोजी रोजगार से जुड़ जाते, जिनका जैसा योग्यता है उस योग्यता के आकलन करते हुए अब तक बहुत सारे लोग हमारे बेहतर ज़िंदगी जी रहे होते, जो कि नहीं हो सका है।
अमित जी, एक अलग सवाल है कि अब एक समय में आप jmm से विधायक थे, अब चूंकि सरकार से बगावत कर चुकी कर चुके हैं, ये सरकार से नाराजगी है आपको, आगे आने आने वाले समय में मौका मिला तो बीजेपी में जाएंगे?
कोई बीजेपी नहीं सर, हमारी खुद की ए, सोच और सोच के आधार पर एक पार्टी रचित है जो कि खतियानी झारखंडी पार्टी है, जिसमें कि हर एक खतियानियों की इच्छाएं, उनका प्यार सम्मान भरा हुआ है। तो हम लोग अपनी पार्टी से लड़ेंगे सर, खतियानी झारखंडी पार्टी से, और दमखम के साथ लड़ेगी चुनाव।
ठीक है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।